Hello Friends, Welcome to SSC Coaching Center दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे घड़ी की घड़ी के उन प्रेश्णों की बात करेंगे जो एक्जाम में पूछे जाते हैं दोस्तो आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखना आज की वीडियो में वही कोशन है जो एक्जाम में पूछे जाते हैं दरपन प्रेतिवम और जल प्रेतिवम वाले कोशन है आज की वीडियो में इसलिए इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखना तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोशन आपका दो बचकर बारा मिनेट बीस सेकंड का समय हो रहा है यदि इसे दरपन में देखा जाए तो क्या समय दरसाएगी देखे सबसे जरूरी बात इसमें यह है यह पॉइंट आप याद कर लिजे यह पॉइंट ज्यादा मुश्किल नहीं है जैसे कि मालीजे बारा घंटे की घड़ तीनों दे रखा है यहाँ पर क्या है दोस्तों घंटा और मिनट यहाँ भी क्या है घंटा और मिनट लेकिन यहाँ पर क्या है घंटा मिनट सेकंड तीनों दिया गया है और इस कोश्चन में भी क्या है घंटा मिनट सेकंड तीनों दिया गया है हमेशा याद रखिएगा दो इसको आप माइनस कर दीजे जो समय आपको दिया गया है 11 गंटा 69 मिनट 60 सेकंड मैं से के लिए दोस्तों समझे में आ रही है बात तो कर दीजे माइनस 11 69 और 60 मैं से माइनस कर देंगे किसको जो समय आपको दिया गया है ठीक है क्या समय दिया गया है 2 में से 2 गया, 7 बचेगा, 5 में से 1 गया, 4 बचेगा, 11 में से 2 गया, 9 बचेगा, तो क्या हुआ दोस्तों समय, दरपण में क्या समय दरसाईगी, 9 गंटा, 47 मिनेट, 40 सेकंड का समय, दरसाईगी, दरपण में, दरपण का मतलब शीशा, दरपण को क्या बोलते हैं, शीशा बोलत दोस्तों mirror ठीक है दोस्तों English में बोलते है mirror तो mirror में क्या समय दर्साइगी 9 गंटा 47 minute 40 second का समय दर्साइगी तो कौन सा पहला option दोस्तों आपका यहां पर सही हो जाएगा के लिए दोस्तों समझ में आ रहे बात देखे जब आपका तीनों दिया जाएगा घंटा minute second तो इस में से minus कर देंगे ठीक है clear है और आपको जब 12 गंटा या 24 गंटे में दिया जाएगा ठीक है तो उसे क्या करेंगे देखिए यहां पर क्या है 12 अब 12 को आपने क्या लिख दिया है 11 11 गंटा 60 minute कोई फरक है दोनों में 12 गंटे में और 11 गंटा 70 में कोई फरक है 11 गंटा 60 मिनट कितनी हो जाएगी तब भी 12 हो जाएगी देखिए घंटा minute second में से minus कर दिया था इसको और जब भी घंटे और minute की बात होगी तो इस में से minus कर देंगे के लिए देखे कैसे जैसे आपसे कह दिया जाए कि 12 गंटे में से मानिस करना है तो 12 में से एक कम करेंगे कितना हो जाएगा 11 11 गंटा 60 मिनिट होगे ऐसे 24 गंटे का कोई समय हो तो उसमें से एक कम करेंगे 23 गंटा 60 मिनिट होगे केलियर दोस्तों समझी में आगी बात अब अगला कोशन देखते हैं जिससे के और अच्छे तरीके से समझी में आ जाएगा केलियर दोस्तों अब देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है यदी घड़ी 18 गंटे 40 मिनट की है और 9 गंटा 20 मिनट का समय हो रहा है यदी इसे दर दरसा रही है 9 गंटा 20 मिनिट का समय दरसा रही है के लिए दोस्तों समझ में आगी बात मैंने दोस्तों अभी अभी आपको क्या बताया था जो घंटे यहाँ पर दे रखेंगे उससे एक कम करके माइनस करेंगे हमेशा ठीक है यहाँ पर क्या दे रखा है 18 गंटे दे 17 गंटे लिखेंगे ठीक है यहाँ कितने मिनट है 40 तो 40 लिख लिखेंगे के लिए दोस्तों समझ में आ रही है बात आप देखें कितना समय दरसा रही है 9 गंटा 20 मिनट तो 9 गंटा 20 मिनट को आप यहाँ पर माइनस कर देंगे बस दोस्तों आप ह Chemra 6 गया कितना 40, 20 में से 20 किया दोस्तो 20 आएगा, केलियर है अब यहां मैं से 17 मैं से 9 जाएगा कितना आएगा, 17 मैं से 9 जाएगा 8 आएगा, तो 8 बज़ कर 20 मिनट का समय दिखाएगी दोस्तो केलियर है, 8 बज़ कर 20 मिनट का समय दिखाएगी बी option आपका यहाँ पर सही हो जाएगा केलियर दोस्तों दरपन प्रैतिविम या फिर जल प्रैतिविम के जो question होते हैं आज आपके अच्छे तरीके से केलियर हो जाएगे दोस्तों लेकिन वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना ठीक है दोस्तों जो भी समय दिया जाएगा दोस्तों हमेशे याद रखना दरपन प्रैतिविम में जो भी समय दिया जाएगा उससे एक कम कर देंगे 18 गंटा 40 मिनट की घड़ी है उसमें से कम कर दीजिए बस 18 में से कम कर देंगे 17 हो जाएगा और जो समय है उसको मानस कर दीजिए बस आपका आंसर आजाएगा के लिए दोस्तों समझे में आगी बात अब देखेंगे अगला कोशन अगला कोशन है आपका यदी घड़ी 17 गंटे 40 मिनट की है और 8 बच के 20 मिनट का समय हो रहा है इसे दरपन में देखा जाए तो क्या समय दरसाएगी घड़ी कितने की है दोस्तों 17 गंटे और 40 मिनट की है किलिए रहा है इसको एक कम करके लिखेंगे कितना हो जाएगा 16 गंटे 40 मिनट हो जाएगा समय कितना दिर रखा आठ बच कर 20 मिनट का समय हो रहा है आठ वज़ कर 20 मिनिट का समय हो रहा है, इसको कर दो माइनस, 40 में से 20 जाएगा 20, 16 में से 8 जाएगा 8, तो 8 वज़ कर 20 मिनिट का समय हो रहा है, इस question का answer भी 8 वज़ कर 20 मिनिट हो जाएगा, के लिए दोस्तों समझ में आरी बात, जितने घंटे की घड़ी है, उसमें से एक करके लिखेंगे, और जो समय हो रहा है, उसे माइनस कर देंगे, आपका answer आजाएगा, तो उम्मीद करता हूँ, दरपन प्रतिविम वाले question आपको अच्छे तरीके से समझ में आगे होगे, के लिए दोस्तों दरपन प्रतिविम का जो concept है, आपको अच्छे तरीके से समझ म आगया होगा, अब देख लेते हैं दोस्तों जल प्रतिविम, ठीक है, जल प्रतिविम का question क्या है, वो देख लेते हैं, अगला question है दोस्तों आपका, जब घड़ी में 5 बजे होंगे, तो जल प्रतिविम क्या होगा, इस वार question में दोस्तों क्या दिया गया है, जल प्रतिव दिया होगा। क्या करेंगे ऑठारा से दिए क्या फिराइगा। के लिए दोस्तों जल प्रेथिवेंब के लिए यह ट्रिक याद रखिए बस आप कांसर आ जाएगा के लिए इस में से मैनिस कर देना है अठारा तीस में से मैनिस कर दीजे दोस्तों क्या समय दिया गया है तो अठारा तीस में से पांच बजे को मैनिस कर दो आप कांसर आ गया यहां कितना आ जाएगा 30 आ जाएगा और 18 में से 5 जाएगा कितना आ जाएगा 13 तो 13 बज़ के 30 मिनिट अब 13 किसी समय यहां दिया गया 13 दस लेकिन आपका आंसर कितना होगा 30 तो 13 को क्या लिख सकते हैं दोस्तों 12 के बाद 13 आता है तो उसे एक लिखते हैं एक बच कर 30 मिनिट का समय हो जाएगा मतलब बी आफसन क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा के लिए अरे दोस्तों समझे में आ रही है बात आप हमेशा याद रखना जब भी जल प्रतिविम का क्वेशन होगा 18 तीस में से मानिस कर देंगे समय को बस आपका आपका जाएगा के लिए दोस्तों समझे में आगी बात अब देखते हैं अगला कॉशन अगला कॉशन है आपका जब घड़ी में 3 बजे होंगे तो जल प्रतिविम क्या होगा दोस्तों जल प्रतिविम का क्वेशन पूचा जाएगा क्या करेंगे अभी अभी बताया है 18 तीस में स माइनस कर देंगे आपका अंसर आजाएगा के लिए रहा कर दीजे माइनस 18 30 में से कितना समय दिया गया तीन बजे का समय है तो तीन बजे को आप माइनस कर दीजे 18 30 में से यहां कितना आजाएगा 30 अब यहां पर दोस्तों देखिए 18 में से 3 जाएगा कितना आएगा 15 ठीक है 15-30 किसी option में है नहीं है लेकिन 15 को क्या लिख सकते हैं आप 3 12 के बाद 1 बसता है फिर 2 बसते हैं फिर 3 तो 12 में 3 जोड़ देंगे दोस्तों कितना हो जाएगा 15 लेकिन 15 कब बसते हैं जब 3 बसते हैं ठीक है तो 3 बसकर 30 मिनिट का क्या हो जाएगा समय हो जाएगा कौन सा option दोस्तों बी option आपका यहाँ पर सही हो जाएगा के लिए रहे 15 को क्या लिखते हैं दोस्तों 3 के लिए दोस्तों जैसे घड़ी में 12 बचे हैं के लिए रहे 12 के बाद कितना बज़ेंगे 13, 14, 15 12 के बाद कौन सा समय आता है 1 का समय आता है उसे 13 बोलते हैं 1 के बाद 2 का समय आता है उसे 14 फिर 3 का समय आता है उसे 15 बोलते हैं के लिए दोस्तों समझे में आगी बात अब देखते हैं दोस्तों अगला question अगला question है आपका जब घड़ी में 8 बचे होंगे तो जल प्रतिवम क्या होगा क्या करना है दोस्तों जल प्रतिवम के लिए 18.30 में से मानिस कर देना है कर दीजिए 18.30 में से दोस्तों मानिस कर देंगे जो समय आपको दिया गया क्या समय है 8 बजे का समय है ठीक है यहाँ पर कितना आ जाएगा 30 आजाएगा ठीक है 8-10 मैं से 8 को घटा देंगे कितना बच्चे का 10 तो 10 बच्च कर 30 मिनिट का समय होगा D-Option दोस्तों क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा के लिए दोस्तों समझ में आगी बात तो मैंने इस वीडियो में दोस्तों आपको क्या बताया है दरपन प्रतिवंब वाले कोशन और जल प्रतिवंब वाले कोशन कराए हैं उमीद करते हैं दोनों ही कंसेप्ट आपको अच्छे तरीके से समझ में आगया होगा के लिए दोस्तों समझ में आगी बात